हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए, HINDENBURG की जो अभी रिपोर्ट निकल के आ रही है ना, इसमें बहुत मतलब उथल-पुथल मार्केट में कल देखने को मिल सकता और नहीं भी देखने को मिल सकता। नहीं देखने का रीजन यही है कि इससे पिछले वाले इंपैक्ट में सभी लोगों ने ये सोचा था कि मार्केट क्रैश हो जाएगा, अदानी के शेयर्स गिर रहे हैं, बट ओवरऑल रिकवरी आ गई। तो क्या है ना कि इस बार हो सकता है लोग ऐसे सोचेंगे कि ये तो इसी तरह के रिपोर्ट बनाते रहते, क्योंकि अगली बार काफी ज्यादा हल्ला हुआ था इसके इस मामले पे। बट इस बार जो है ना, इन्होंने सेबी के चेयरपर्सन पे ही थोड़ा सा ब्लेम लगा के बातें की जा रही है। ठीक है, सेबी चेयरपर्सन आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरा कहना नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हैं यूएस बेस्ड शॉर्ट सेलर। देखिए, इनके नाम से ही मतलब आप सोच के देखिए कि किसी भी कंपनी पे शॉर्ट सेलिंग करता है और बैड न्यूज देके इस स्टॉक को नीचे लाने की कोशिश की जाती है, ऐसा लोगों का कहना, और ऐसा आप यहाँ पे मिंट के वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। ठीक है, सेबी चेयरपर्सन माधवी पुरी, जी हाँ, इनके बारे में ये बातें की जा रही है। और अभी स्कैंडल पे क्या-क्या निकल के आएगा आगे, और भी चीजें रिपोर्ट तैयार की गई है उनके तरफ से, ऐसा लग रहा। तो वो चीजें जब मार्केट पे आएंगी ना तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप स्टॉक मार्केट पे हैं, अगर आपने निवेश कर रखा तो बात अलग है, और अगर आप किसी स्टॉक पे बाइंग करना चाहते हैं, इस गिरावट का एंजॉय, मतलब इसमें मार्केट में जब गिरावट होगी तो आपको ए, एक स्टॉक जो है ना वो पैसे बना के दे सकता है। स्क्रीन पे जो लगा वो स्टॉक नहीं है, ये तो मैं ऐसे ही रिसर्च कर रहा था केबल इंडस्ट्रीज पे, क्योंकि ऑप्टिकल फाइबर पे बूम आने वाला, फाइव जी का रोल आउट होने वाला, बीएसएनएल बहुत बड़ा खर्च करने जा रही है अगले दो तीन सालों में, इसलिए मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक पे रिसर्च किया कि ऑप्टिकल फाइबर बिजनेस पे इनका कैसा चल रहा। तो देखिए, अगर आप केबल इंडस्ट्रीज पे जाना चाहते हैं तो पॉलीकैब से जा सकते हैं, पॉलीकैब का दूसरा कोई तोड़ नहीं है, और ये स्टॉक आपको हो सकता है कि आने वाले टाइम में हज़ार दो हज़ार पे भी मिले। कैसे मिलेगा? इनकी फेस वैल्यू का अभी स्प्लिट हो सकता है, क्योंकि टेन रुपीज फेस वैल्यू पे है, लिक्विडिटी भी बढ़ जाएगी इस स्टॉक की और स्टॉक में तेजी भी आएगी। तो चलिए दूसरी स्टॉक की एनालिसिस हो गई। मैं जो स्टॉक आपके सामने रखने वाला हूँ वो है बीएसई लिमिटेड। देखिए, इसमें मेरी पर्सनल होल्डिंग है, तो मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, इस चीज़ को ध्यान पे रखिएगा। मुझे ऐसा लग रहा कि इस स्टॉक पे भयंकर तेजी आने वाली है और ये स्टॉक ऑलरेडी तेज हो चुका है, दो दिनों में अच्छी खासी रैली हुई है, स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। स्टॉक जब गिर रहा था ना, तो लगभग थर्टी थ्री हंड्रेड का हाई बना के, तभी मैंने कहा था कि ये एक अपॉर्चुनिटी होगी इस स्टॉक पे, क्योंकि इस पे बैड न्यूज था, गवर्नमेंट के कुछ चार्जेस इस पे एप्लीकेबल हो रहे थे और ये स्टॉक गिर रहा था। दो हज़ार दो सौ पे इस पे वीडियो बनाया, दो हज़ार चार सौ पे वीडियो बनाया, अभी दो हज़ार छह सौ के आसपास में ये स्टॉक खड़ा है। कैसे बीएसई लिमिटेड, देखिए एनएसई भी फायदा कमाएगी बीएसई के साथ में, लेकिन एनएसई स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड नहीं है, तो अल्टीमेटली हम लोग को बीएसई लिमिटेड के साथ ही जाना होगा, क्योंकि देखिए मार्केट में अनएक्सपेक्टेड वॉल्यूम आने वाले हैं। अगर मार्केट पे वॉल्यूम आएगा तो खरीद और बिक्री बहुत ज़्यादा होने वाली है, माल भी खरीदा जाएगा, माल भी बेचा जाएगा, ट्रांजेक्शन कॉस्ट तैयार होंगे, तो इसका डायरेक्ट इंपैक्ट किसको पड़ेगा? बीएसई लिमिटेड को पड़ेगा, जो कि इस क्वार्टर पे देखने को मिलेगा। अगर ऐसा होता तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कल मार्केट गिरेगा ही गिरेगा, देखिए रिएक्शन कैसा हो रहा, बहुत थम के गिरेगा तो बहुत जोर से गिरेगा, और अगर कल मार्केट खुलते ही गिर गया तो आप सोचिएगा कि गिरावट कम होएगी। ये आंकने का तरीका, बिकॉज लोग सोच समझ के अगर कोई काम करता ना तो उसका इंपैक्ट ज्यादा होता, और अगर मार्केट रुक के गिरा, मतलब कल नहीं गिरा, एक दिन के बाद में, दो दिन के बाद में गिरा, तो फिर समझिए कि लोग सोच समझ के माल बेचने के लिए आए हैं बाजार पे। और पेनिक सेलिंग जो होती है ना, वो वी शेप रिकवरी में कन्वर्ट हो सकती है मैक्सिमम टाइम। बट मेरा ऐसा अपना सोच है, लेकिन ऐसा होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। आप एनालिसिस कीजिएगा, मार्केट में कल उथल पुथल हो सकता है, क्योंकि बड़ा बड़ा ब्लेम लगा गया, लगाया गया है। अभी और भी टीवी चैनल्स के एंकर्स बहुत सारे आएंगे अभी टीवी पे कल सुबह सुबह, और बहुत सारी चीज़ें और भी देखी जाएंगी। बट मुझे लगता है आपको अपना खुद का डिसीजन लेना होगा वहाँ पे, अगर आपने बहुत बड़ा पैसा लगा के रखा। देखिए किसी सर्कमटेंसेस में मार्केट में अगर अनसर्टेनिटी की गिरावट आती है, जो कि हमारे इंडिया की इकोनॉमी, हमारे इंडियन मार्केट का प्रॉब्लम नहीं है, बाहर से आ रहा, तो वो ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाएगा, क्योंकि मार्केट में बहुत बड़ा पैसा घुस रहा। म्यूचुअल फंड की बाइंग जो है ना, इनफ्लो जो है ना, वो एफ I I की सेलिंग को भी मतलब पार कर दे रही है। तो ये तो आ, कुछ भी मतलब होने का चांसेस नहीं है, बहुत ज़्यादा गिरावट मुझे लगता है कि नहीं होना चाहिए। BSE limited one of the मतलब best stock for the ever. ये मार, ये पैसे ही वहां से ला रही है जहां पे मार्केट पे काम हो रहा। मार्केट में कोई भी सर्कमटेंसेस हो, ये पैसा कमाएगी। मार्केट ऊपर जाए तो भी पैसा बनाएगी, मार्केट नीचे जाए तो भी बनाएगी, कंसोलिडेशन करेगा तो भी बनाएगी। बिकॉज इनका काम क्या है, इनका बिजनेस मॉडल जो है ना, इसी पे डिपेंडेंट करता है। बिकॉज ये स्टॉक एक्सचेंज का बहुत पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। और देखिएगा जिस दिन एनएससी की आईपीओ आएगी ना, आप देखिएगा कमाल की मतलब उसकी परफॉर्मेंस रहेगी। ऑलरेडी ग्रे मार्केट में अभी अनलिस्टेड में भी उसका प्राइस ऑलमोस्ट सिक्स थाउजेंड के आसपास में अनलिस्टेड शेयर का सिक्स थाउजेंड प्राइस है। आप सोच के देखिए कि मार्केट किस भाव पे उस स्टॉक को लाएगी। अगले हो सकता है साल में ये एनएससी का आईपीओ आ जाए। जरूर रिसर्च कीजिएगा, अगर बीएससी का आप रैली मिस किए हो तो एनएससी नहीं मिस कीजिएगा, जरूर रेडार पे रखिएगा। और मुझे लगता है कि कल के लिए बीएससी लिमिटेड आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। और ये लॉन्ग टर्म बिट के लिए मैंने इस स्टॉक को आपके सामने रखा, शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल नहीं। एक रिपोर्ट थी जिस रिपोर्ट को आपको पहुंचाना था, तो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचा दिया। कल जो लोग नहीं सुने हैं वो कल मार्केट में थोड़ा सा ध्यानपूर्वक जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। ये मेरा थीम था। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.